आपको अभी से हैबिट डालना है कि ऑब्जेक्टिव जितने ज्यादा लगाओगे उतना आपके लिए अच्छा होगा। ऐसा मेरा मानना है कि दस हजार से पंद्रह हजार ऑब्जेक्टिव आपको लगाने चाहिए बिफोर प्रीलिम्स। पंद्रह हजार मान लो आप। और सुनो, ऑब्जेक्टिव लगाने चाहिए का बिल्कुल ये मतलब नहीं है कि बिना पढ़े बस <laughs> उठाया और लगाना चालू और उत्तर देख देख के लगा रहे। <laughs> बच्चा ना मिसअंडरस्टूड बहुत करता है, चीजों को गलत वे में ज्यादा लेता है। किसी का प्री निकल गया और उनने बोल दिया कि उनसे पूछा कि भाई साहब कैसे निकला, बोले हमने ऑब्जेक्टिव खूब लगाए थे। तो पूरी यूथ ब्रिगेड सुन रही होती है कि भाई साहब ने ऑब्जेक्टिव लगाए थे, अच्छा वो लेके आएंगे पांच छह बुक ऑब्जेक्टिव की अलग अलग, और बस रोज चालू। ऐसा नहीं करना, पहले उस टॉपिक को पढ़ो अच्छे से, थ्योरी अच्छे से पढ़ो, चीजें क्लियर करो, रिवीजन करो जैसे ज्यादा, और फिर जाके ऑब्जेक्टिव लगाओ। और सुनो, लगाना भी थोड़ी ईमानदारी से, चूंकि अभी शुरुआत है इसलिए सुन लो बातें, यदि एज इट इज इंप्लीमेंट कर दोगे ईमानदारी के साथ तो काम हो जाएगा आपका। करना आपको ये है कि ईमानदार, आपकी ईमानदारी आपके हाथ में। मैंने देखा है लोगों को ऑब्जेक्टिव लगाते, एक तो ऑनलाइन ने ना बहुत बेड़ा गर्क किया है बच्चों का। ऐसे मोबाइल लेके बैठते हैं, उसी में वो टेस्ट सीरीज वो चल रहे होते क्विज, ठीक है, तो वो ऐसे लेटे हुए हैं, उसमें भी ए बी सी डी लगा रहे हैं, टीवी देखते देखते ए बी सी डी चल रहा है, बात करते करते भी ए बी सी डी लगा रहे हैं। तो वो एक टास्क तो पूरा हो रहा है कि हम ऑब्जेक्टिव लगा रहे हैं, बट आप मजाक कर रहे हो। मजाक नहीं करना, फिर जिंदगी मजाक बन जाती बेटा। क्या करना है सुनो मेरी बात, बिल्कुल कसम खा लो अभी से, और कोई भी सेट ले आओ ऑब्जेक्टिव का, मार्केट में कोई सी भी किताब ऑब्जेक्टिव की, जो टॉपिक यहां खत्म हो रहा है आपका किसी भी सब्जेक्ट का, चाहे ज्योग्राफी हो, चाहे हिस्ट्री हो, चाहे एमपी हो, आप उस टॉपिक को घर जाके पहले आपके नोट से पढ़ो अच्छे से, उसके बाद उस टॉपिक के ऑब्जेक्टिव निकालो, और अब ये देखो कि हमने पढ़ भी लिया, हमने रिवीजन भी कर लिया, अब हमसे कितना बन रहा है। बट जब वो लगाओ तो टाइमर लगाना और बोलना कि mppsc वाला कितना टाइम देता है, तो बोले सौ क्वेश्चन के लिए दो घंटा, तो दो घंटे का टाइमर लगाओ। इतना टाइम नहीं है तो एक घंटे का लगाओ, पचास क्वेश्चन सॉल्व करो, जितना आपके पास टाइम है उस हिसाब से, पर टाइमर लगाओ, खाली जगह पर बैठो जहां फोकस कर सको, टेस्ट को टेस्ट की तरह दो और फिर लगाओ। फिर आप क्या पाओगे कि हमने एक घंटे का यदि समय रखा तो हम पचास ऑब्जेक्टिव लगा पाए या नहीं लगा पाए, टाइम मैनेज हो पा रहा है कि नंबर वन। नंबर टू, जो हमने पढ़ा उससे संबंधित कितने क्वेश्चन हमसे नहीं बने, मतलब पढ़ने के बावजूद नहीं बने, तो उसको गोला लगा लो कि इस पे थोड़ी ज्यादा मेहनत करनी है। इसके अलावा उसमें वो देखो कि इसमें कौन से तथ्य हमें मिले जो हमारी बुकलेट में नहीं है या कुछ एक्स्ट्रा है, उस पर एक अलग मार्क कर लो, और ऐसा टॉपिक वाइज करते चलो। और जब रिवीजन करोगे अपने नोट्स का तो अकेले नोट्स का रिवीजन मत करना, वो जो बुकलेट आपने टिक लगाई है साथ साथ उनका भी रिवीजन करना है कि हाँ इस टॉपिक से रिलेटेड इस इस क्वेश्चन में मैंने मार्क लगाया है। क्या बातें क्लियर है? ये करते चलना है, तब जाके चीजें होंगी। और मैंने क्या बोला, दस हजार से पंद्रह हजार ऑब्जेक्टिव लगाना ही है भाई साहब, पंद्रह हजार का टारगेट रख लो आप। Is it clear?